अमेरिका में जब टीवी देखते वक्त रिमोट खराब हो जाता है तो तब वो पुरानी बैटरी रिमोट में से निकाल कर नई डाल देते हैं और उसे यूज कर लेते हैं और जपान में जब टीवी देखते वक्त रिमोट खराब हो जाता है तो वो टीवी के रिमोट को साइड रखके टीवी के पीछे वाले बटन्स को यूज करके चैनल चेंज कर लेते हैं और इंडिया में जब टीवी देखते वक्त रिमोट खराब हो जाता है तो वो उसको ठोक ठोक कर ठोक ठोक कर उसकी पिटाई दुलाई कर करके उसको एक नहीं 10 सालों तक चला लेते हैं तो दोस्तों आप क्या करते हो कमेंट में जरूर बताएं